So guys welcome back to my channel trading station. So guys अभी ये जो पैटर्न अभी फॉर्म हो रहा है ये Sureshot Pattern 8 के अंदर आने वाला है और इस पैटर्न के लिए मैंने पूरे के पूरे एक घंटा अपना दिया है और इस पैटर्न को फाइंड करने में मुझे पूरे एक दिन लगे हैं, एक दिन से मैं भी ज़्यादा लगा है, लेकिन इस पैटर्न को फाइंड करने में मुझे पूरे एक घंटे लगे हैं और बहुत ही मुश्किल से मुझे ये पैटर्न देखने को मिला है और ये पैटर्न 100% विन जाने वाला है क्योंकि ये Sureshot Pattern 8 और इस ट्रेड पे किस तरह से प्लेसिंग करना है सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। और हमारा भी जो करंट प्लेसिंग होगा वो डाउन साइड की तरफ हमारा होने वाला है, ठीक है। तो सिंपली जस्ट मैं दो ट्रेड्स यहाँ पे डाउन साइड की तरफ प्लेस कर दिया हूँ और ये ट्रेड बिल्कुल 100% विन जाएगा क्योंकि ये Sureshot Pattern ही 100% के लिए होता है। और एक चीज़ मैं आपको इन्फॉर्म कर देना चाहता हूँ कि अगर आप Sureshot Pattern पे ट्रेड करना चाहते हो तो उसके लिए आपको चाहिए होगा पेशेंस, ठीक है। इसमें मनी मैनेजमेंट की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन आपको इसमें पेशेंस की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इस तरह के पैटर्न्स बहुत ही कम टाइम पे फॉर्म होते हैं, बहुत ही कम समय फॉर्म होते हैं, ठीक है। आपको बहुत ही कम जगह इस तरह के पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। मे बी आपका इसका जस्ट सिमिलर देखने को मिलेगा लेकिन वो सिमिलर रहेगा नहीं और आप बस फोमो के लालच में या फिर आप फोमो के ही लालच में आप आकर के वो ट्रेड ले लोगे और लॉस कर दोगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर सेम टाइप का कैंडल, सेम टाइप का पैटर्न यहाँ पे बनता है आपके भी चार्ट पे तो सिंपली तभी आप लोग ट्रेड प्लेस करना, अदरवाइज़ आप ट्रेड मत करना क्योंकि उस वक्त आप लोग लॉस कर दोगे, ठीक है। तो ये ट्रेड हमारा 100% विन जा चुकी है क्योंकि 100% विन जाने वाली है। जस्ट 2 सेकंड्स 2 1 और ये ट्रेड हमारा विन चली गई क्योंकि इसी को कहते हैं Sureshot Pattern 8। और अभी मैं आपको इस ट्रेड का लॉजिक बताता हूँ, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर देना ताकि आप सभी लोगों को इस तरह के नॉलेजेबल एंड प्रीमियम कंटेंट बिल्कुल फ्री में मिलेगा, ठीक है। एंड आप लोग सिंपली Telegram चैनल पे भी ज्वाइन कर सकते हो अगर मेरी ट्रेडिंग को कॉपी करना चाहते हो, मेरे सिग्नल्स को कॉपी करना चाहते हो, जो भी मैं ट्रेड्स लेता हूँ, जो भी मैं शॉर्ट शॉर्ट पैटर्न्स लेता हूँ, खुद से ट्रेड करता हूँ, उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हो Telegram ज्वाइन करके। तो Telegram का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सिंपली आप लोग रजिस्टर कर लो। एंड अभी लग अभी तक आप लोगों ने Quotex का अकाउंट नहीं बनाया तो वो ये बना सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड कमेंट बॉक्स में भी पिन मिलेगा, ठीक है। तो सिंपली आप लोग Telegram चैनल ज्वाइन कर लो ताकि आप लोग सिंपली ईजिली डेली का 10 से 20% प्रॉफिट ईजिली निकाल पाओ, ठीक है। सो बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम लोग यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं कि किस तरह से ये जो पैटर्न है यहाँ पे वर्क करेगा। सो, देखो यहाँ पे ये जो आप लोग पैटर्न देख रहे हो इसको सिंपली स्क्रीनशॉट लेकर के सेव कर लो क्योंकि फिर आपको दोबारा देखने को नहीं मिलने वाला, ठीक है। सिंपली आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको ये रिमेंबर रहे, समझ में अभी आए, ठीक है। तो आपको बस तीन कैंडल्स देखना है, ठीक है, तीन कैंडल्स और एक लेवल देखना, ठीक है।
या तो वो रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट लेवल पे रहना चाहिए, ठीक है, या तो रेजिस्टेंस या तो फिर सपोर्ट लेवल, ठीक है। यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेवल पे और यहाँ पे क्या हुआ ना, ये जो है मार्केट यहाँ नीचे से आया, ठीक है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल है और यहाँ से रिवर्सल हुआ, लेकिन ये जो ग्रीन कैंडल है ये रीटेस्ट के लिए आया, ठीक है, ये रीटेस्ट के लिए आया और यहाँ से फिर नीचे मार्केट जाएगा डाउन डायरेक्शन में, ठीक है। अगर इस तरह का कैंडल फॉर्म होता है तो हमें डाउन साइड का तरफ ट्रेड को लेना है, ठीक है। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी तो हुआ है, है ना, आप लोग को भी तो देखने को मिल ही रहा होगा कि यहाँ पे भी तो सेम ही चीज़ हुआ है ना। तो देखो यहाँ से मार्केट अप साइड की तरफ आया, अप ट्रेंड आया और यहाँ पे एक है लेवल, ठीक है, सॉरी यहाँ पे है एक लेवल, ठीक है, यहाँ पे है एक लेवल और यहाँ पे हमारा आया दो रेड कैंडल्स एंड यहाँ पे आया दो ग्रीन कैंडल जो कि रिटेस्ट के लिए आता है। लेकिन आप देख रहे हो यहाँ पे इतना गैप है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने डाउन साइड की तरफ इसलिए लिया क्योंकि हमें बस तीन कैंडल को देखना है, एक दो, दो red candle and green candle जैसे ही फॉर्म होगा सिंपली हमें डाउन साइड की तरफ ट्रेड को प्लेस कर लेना है, हमारा ट्रेड सिंपली 100% विन चला जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं आपको बैक टेस्ट का भी करके दिखाता हूँ कि किस तरह से ये चीज़ यहाँ पे वर्क करता है। G B P J P Y का जो एसेट है ना, इसमें देखो आप लोग सिंपली इस लेवल को मैं नीचे ड्रैग डाउन तो नहीं हो रहा, तो सिंपली एक नया लेवल लिया मैंने और यहाँ पे ड्रॉ किया और ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल और यहाँ पे देख सकते हो आप लोग दो रेड कैंडल आया, ठीक है, दो रेड कैंडल आया, उसके बाद एक ग्रीन कैंडल आया जो कि इस लेवल के जस्ट नीचे ही क्लोजिंग दिया। तो सिंपली हमें यहाँ पे जो ट्रेड है वो इस रेड कैंडल पे हमारा ट्रेड रहता है, डाउन डायरेक्शन पे हमारा ट्रेड रहता है, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो ट्रेड रहता है वो डाउन डायरेक्शन पे रहता है और ट्रेड हमारा यहाँ पे 100% शॉर्ट शॉर्ट विन चला जाता है, ठीक है। तो उसी तरह से हम लोग को यहाँ पे ट्रेड लेना होता है, ठीक है। और, और एक मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है, ये है अप ट्रेंड, अप ट्रेंड के बाद दो रेड कैंडल्स और फिर यहाँ से ग्रीन कैंडल रिटेस्ट के लिए गया और हम लोग को जस्ट यहाँ पे रिवर्सल के लिए एक रेड कैंडल पे ट्रेड लेना होता है डाउन साइड की तरफ वन मिनट के लिए। सो सिंपली इसी तरह से यहाँ पे Sureshot Pattern 8 वर्क करता है और आप लोग इसको जस्ट वाइस वर्सा सपोर्ट के लेवल पे भी यूज़ कर सकते हो। दो, आ, दो रेड कैंडल, सॉरी दो ग्रीन कैंडल्स और फिर एक रेड कैंडल आएगा, फिर आपको जस्ट यहाँ पे रिवर्सल के लिए ट्रेड ले लेना होता है, ठीक है। तो वाइस वर्सा वर्क करेगा यहाँ पे सपोर्ट लेवल के लिए, ठीक है, डाउन ट्रेंड के लिए। तो इसी तरह से ये Sureshot Pattern 8 वर्क करता है। सो आई होप आप सभी लोगों को ये वाली भी पैटर्न यहाँ पे समझ में आई होगी। और यहाँ पे मैं बैक टू बैक सारे ही Sureshot Pattern आपको एक्सप्लेन करता आ रहा हूँ और सारे ही Sureshot Pattern को ढूंढना, एक्सप्लेन करना, बैक टेस्ट करना, इनमें बहुत ज़्यादा वक्त लगता है। अगर आपको बिल्कुल विश्वास नहीं होता तो आप खुद से एक Sureshot Pattern फाइंड करके देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। इसके लिए तो सबसे पहले आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत पड़ती है, बैक टेस्ट की ज़रूरत पड़ती है, कैंडल का बिहेवियर का समझने का ज़रूरत पड़ता है, उन सारे चीज़ों के पीछे फिर प्राइस एक्शन का भी वर्क करता है कि अगर यहाँ पे प्राइस एक्शन वर्क कर रहा है तो फिर ये पैटर्न वर्क करेगी कि नहीं करेगी। बहुत सारे यहाँ पे मिक्सचर होती है, जिन सारे चीज़ों का फिल्टर करने के बाद ही यहाँ पे एक Sureshot Pattern बनता है और फिर उन Sureshot Pattern को यहाँ पे मुझे लाइव करके दिखाना होता है, तो उसके लिए मुझे ढूंढने में टाइम लगता है और आपको लाइव करने में दिखा सॉरी लाइव करके दिखाने में टाइम लगता है।
तो आप सभी लोगों को इन चीज़ों का अप्रिसिएट करना चाहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब और यहाँ पे मुझे फीडबैक्स प्रोवाइड करके कमेंट में, तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा जिससे कि मैं जो भी कुछ कर रहा हूँ, जो भी कुछ पब्लिक सर्विस कर रहा हूँ आप सभी लोगों को, तो इससे मुझे बस खुशी मिलेगी कि जो भी चीज़ मैं यहाँ पे मेहनत कर रहा हूँ आप सभी लोगों को पब्लिक सर्विस कर रहा हूँ बिल्कुल फ्री में। तो बस आप लोग का सपोर्ट चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए, बस इसी इन्हीं सारी चीज़ों पे मुझे मोटिवेशन मिलती है। और Telegram भी ज्वाइन कर लेना ताकि आप सभी लोगों को बिल्कुल फ्री में सिग्नल्स मिलेगा। और जो भी मैं ट्रेड्स लेता हूँ उन सारे ट्रेड्स को आप सिंपली कॉपी करके, कॉपी ट्रेडिंग जिसको कहते हैं उसको सिंपली आप लोग यूज़ करके प्रॉफिट बना सकते हो। जो भी मैं ट्रेड्स लेता हूँ उसको सिंपली आप लोग अपने अपने अकाउंट में यूज़ करके प्रॉफिट बना सकते हो, ठीक है, जिस जिस तरह से मैं बनाता हूँ। So thank you so much for watching my video and thanks for love and support. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।